नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HPEXAMAFFAIRS में। आज हम Lakes of Himachal Pradesh से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट MCQ करने वाले हैं। तो अगर आपके एग्जाम में किसी भी टाइप का क्वेश्चन बन जाए इस टॉपिक से रिलेटेड तो वो आज कवर होने वाला है। तो बिना किसी देरी के आज के लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Kundi Maral lake is situated in. तो जो कुंडी मरल झील है ये कहाँ पर आपको बताना है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? कांगड़ा, कुल्लू, ऊना या चंबा। तो बताइए कुंडी मरल लेक कहाँ है? ये पड़ती है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। फर्स्ट का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी चंबा। अगर आपने Descriptive Lecture नहीं देखा होगा इसका तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसमें मैंने बोर्ड में पूरा मैप बनाया है, हर एक लेक बताइए कौन सी डिस्ट्रिक्ट में वो पड़ती है। तो अगर आप उस लेक्चर को देख लोगे उसके बाद इस MCQ को अटेम्प्ट करोगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, यानी आप सारे आंसर अपने आप ही सही बताओगे। तो फर्स्ट का क्या है, कुंडी मरल लेक कहाँ है? ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, how many Ramsar wetland sites in Himachal. तो कह रहे हैं हिमाचल प्रदेश में कितनी रामसर वेटलैंड साइट है, एक, दो, तीन या चार। तो बताइए सेकंड का राइट आंसर क्या होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है थ्री। ठीक है, तीन रामसर वेटलैंड साइट है हिमाचल प्रदेश में, चंद्रताल, पोंग लेक और रेणुका लेक। तो तीन रामसर वेटलैंड साइट है हिमाचल प्रदेश में। सेकंड का राइट आंसर ऑप्शन सी है। थर्ड है, what is the total length of Pong lake. तो जो पोंग झील है इसकी कुल लंबाई कितनी है, चालीस किलोमीटर, बयालीस, तिरालीस या बावन किलोमीटर। तो बताइए जो पोंग लेक है, पोंग लेक कैसे बनी थी? जो आपका पोंग डैम है उसके बनने से बनी थी पोंग लेक। पोंग जो डैम है उसे महाराणा प्रताप सागर डैम भी बोलते हैं, तो उसके बनने से जो है पोंग लेक बनी थी ब्यास रिवर पे। तो पूछा उसकी लेंथ कितनी है, तो उसकी लेंथ थी 42 किलोमीटर। थर्ड का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो हमारे ऐप का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें हर एक एग्जाम, चाहे पटवारी हो, फॉरेस्ट गार्ड हो, जेल वार्डर हो, हर एक एग्जाम के कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, तो उन्हें भी चेकआउट जरूर करना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। फोर्थ है, which lake of Himachal Pradesh is third highest lake in all over India. तो हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील पूरे भारत में तीसरी सबसे ऊंची झील है? तो बताइए हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील है जो पूरे भारत में तीसरी सबसे ऊंची झील है? ऑप्शन देखते हैं, Surajtal lake, Saul lake, Lama lake या डल लेक। तो फोर्थ का राइट आंसर क्या होगा? फोर्थ का जो राइट आंसर है वो है सूरजताल लेक। सूरजताल लेक कौन से डिस्ट्रिक्ट में? लाहौल एंड स्पीति में। इसकी जो हाइट थी 4800 मीटर थी। तो ये पूरे इंडिया में तीसरी सबसे ऊंची झील है जो कि हिमाचल प्रदेश की है, सूरजताल लेक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, total area of Govind Sagar lake. तो गोविंद सागर झील का कुल क्षेत्रफल कितना है आपको ये बताना है, 164, 165, 167 या 168। तो फिफ्थ का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है 168 स्क्वायर किलोमीटर। तो जो गोविंद सागर लेक है ये सबसे बड़ी मैन मेड लेक है हिमाचल प्रदेश की और इसका जो एरिया है वो 168 स्क्वायर किलोमीटर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सिक्स्थ है, which lake of Himachal Pradesh is origin place of Pabbar lake. Himachal Pradesh की कौन सी झील पब्बर झील का उद्गम स्थल है? तो बताइए जो पब्बर झील है ये क्या है, जो पब्बर लेक है ये क्या है, ये इसका उद्गम स्थल है। तो पब्बर लेक नहीं होना था वैसे, पब्बर रिवर करना चाहिए था इनको। जो पब्बर रिवर है वो यमुना की सहायक नदी है, तो उसका ओरिजिन होता है कहाँ से होता है? चंद्रताल से होता है, चंद्रनाहन से, तानू जुब्बर या सूरजताल। तो सिक्स्थ का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है चंद्रनाहन।
तो शिमला की जो चांसल पीक है वहाँ पर चंद्रनाहन लेक है और वहाँ से जो पब्बर रिवर है उसका ओरिजिन होता है, ठीक है। तो चंद्रनाहन से जो है पब्बर रिवर का ओरिजिन होता है। सिक्स्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। सेवंथ है which lake of Himachal Pradesh is looks like sleeping women. तो हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील स्लीपिंग वुमेन की तरह दिखती है? तो ये भी मैंने आपको जब Descriptive Lecture था उसमें बताया था कि किस जो लेक है उसकी शेप कैसी है, स्लीपिंग वुमेन की तरह। पराशर, डल, सूरजताल या रेणुका। तो सेवंथ का राइट आंसर क्या है? इसका right answer option D Renuka lake है। रेणुका लेक सिरमौर में और इसकी जो शेप है वो स्लीपिंग वुमेन की तरह है और सबसे बड़ी नेचुरल लेक भी है ये हिमाचल प्रदेश की। सेवंथ का राइट आंसर ऑप्शन डी है। चलिए एट्थ देखते हैं, which lake is situated at eight kilometre far away from Narkanda in Himachal Pradesh. तो कौन सी झील हिमाचल प्रदेश में नारकंडा से आठ किलोमीटर की दूरी पर है? तो बताइए जो शिमला में नारकंडा है वहां से आठ किलोमीटर की दूरी पे कौन सी लेक है? डल लेक, तानो जुब्बर लेक, लामा लेक या रेणुका लेक। अब आपको पता है नारकंडा कहाँ है? शिमला में है, ठीक है। तो शिमला में डल लेक तो है नहीं क्योंकि कांगड़ा में, लामा लेक चंबा में है, रेणुका लेक सिरमौर में। तो आंसर क्या होगा? तानो जुब्बर लेक ही होगा। तो तानो जुब्बर लेक क्या है? ये नारकंडा से आठ किलोमीटर दूर है। एट्थ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नाइन्थ है Chandrakoop Tal is situated in which district. तो जो चंद्रकूप ताल है ये किस जिले में स्थित है? सिरमौर, मंडी, चंबा। ऑप्शन डी देखने की जरूरत भी नहीं है, अगर आपको आंसर पता होगा तो बताइए चंद्रकूप ताल कहाँ है? ये पड़ता है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। नाइन्थ का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन सी, चंद्रकूप ताल कहाँ है? ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं tenth, Mantalai lake is origin of which river. तो जो मानतलाई झील है किस नदी का उद्गम स्थल है? तो मानतलाई Lakes है जो वहां से किस रिवर का ओरिजिन होता है आपको ये बताना है। पार्वती का, ब्यास का, रावी का या चिनाब का। तो बताइए टेंथ का राइट आंसर क्या है? इसका right answer option A Parvati river है। तो मानतलाई लेक से किस रिवर का ओरिजिन होता है? पार्वती रिवर का ओरिजिन होता है। टेंथ का right answer option A Parvati river है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, जो मानतलाई लेक है कहाँ है? कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। फिर है Yalakanda lake is located in. तो ये जो युलुकंडा लेक है ये बताइए कहाँ पर है? युलुकंडा झील किन्नौर में है, चंबा में है, लाहौल स्पीति में है, मंडी में। तो टेंथ का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए किन्नौर, ठीक है। युलुकंडा लेक कहाँ है? ये किन्नौर में पड़ती है। टेंथ का right answer option A Kinnaur है। युलुकंडा लेक कहाँ है? ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं eleventh, Kaveri lake is located in which district. तो जो कावेरी झील है ये किस जिले में स्थित है? ऑप्शन देख लेते हैं, शिमला, मंडी, कांगड़ा या चंबा। तो बताइए कावेरी लेक कौन सी डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है? इलेवंथ का राइट आंसर क्या है? इसका right answer option C Kangra है, ठीक है। एक कराली है, जो कराली है वो शिमला में है और कावेरी का है ये कांगड़ा में है। इलेवंथ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। ट्वेल्थ है चंद्रनाहन लेक और Chandranahan lake is located in which district. तो एक ही चीज है, चंद्रनाहन लेक कहाँ पर आपसे पूछ रहा है? तो चंद्रनाहन शिमला में है, मंडी में है, कांगड़ा में है, चंबा में। तो बताइए चंद्रनाहन झील कहाँ है? ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या है? ट्वेल्थ का right answer option A Shimla है। तो मैंने आपको अभी बताया था जो चंद्रनाहन लेक है वो चांसल पीक में है शिमला की और वहां से पब्बर रिवर का ओरिजिन भी होता है। तो चंद्रनाहन लेक क्या है? ये शिमला में। ट्वेल्थ का राइट आंसर ऑप्शन ए है।
थर्टीन देखते हैं, the common holy place of Hindu, Buddhist and Sikhs is situated near which lake. तो हिंदुओं, बौद्धों और सिखों का सामान्य पवित्र स्थल किस झील के पास स्थित है? तो बताइए किस झील के पास है? रिवालसर, भृगु, सरयोलसर या योलागंडा। तो थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है रिवालसर। तो जो रिवालसर है यहाँ पर आपको हिंदू, बौद्ध और सिख तीनों के तीर्थ स्थल देखने को मिल जाएंगे। तो थर्टीन का राइट आंसर क्या है? Option A Rewalsar. Fourteen है, on which mountain peak Chandrahal lake is situated. तो अभी आपको बताया मैंने, बस एक मिनट भी नहीं हुआ होगा। तो बताइए किस पर्वत शिखर पर चंद्रहान झील स्थित है? अब तो आप अपने आप ही आंसर बताओगे, कपूर, मणिमहेश, चांसल या देवटिब्बा। तो फोर्टीन का राइट आंसर क्या है? फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो है चांसल। तो चांसल पीक है जो शिमला की, वहां पर क्या है? चंद्रनाहन लेक सिचुएटेड है। फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। फिफ्टींथ है, the name of Rishi Padma Sambhav is associated with which lake. तो ऋषि पद्म संभव का नाम किस झील से जुड़ता है आपको ये बताना है। तो बताइए जो ऋषि पद्म संभव है किस झील से रिलेटेड है? रिवालसर, रेणुका, नैनसर या यूलकांडा। तो फिफ्टीन का राइट आंसर क्या है? फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वो है रिवालसर। तो जो रिवालसर लेक है मंडी की, उससे रिलेटेड कौन है? ऋषि पद्म संभव। फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कालासर लेक इज लोकेटेड। तो जो ये कालासर झील है ये कहाँ पर आपको बताना है कौन सी डिस्ट्रिक्ट में। ऑप्शन देख लेते हैं, कुल्लू, मंडी, सिरमौर या शिमला। तो बताइए जो कालासर लेक है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है? सिक्सटीन का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी मंडी है। तो कालासर लेक कहाँ पड़ती है? ये मंडी में पड़ती है। सेवनटीन है, which lake in Himachal Pradesh is known for group of seven lakes. तो हिमाचल प्रदेश की कौन सी झील सात झीलों के समूह के लिए जानी जाती है? तो बताइए कौन सी झील है? गड़ासरू, नाको, सुखसर या लामा डल। तो बताइए सेवनटीन का राइट आंसर क्या है? सेवनटीन का जो राइट आंसर है वो है option D Lama Dal lake. तो जो लामा डल लेक है चंबा डिस्ट्रिक्ट की, ये किस लिए मशहूर है? क्योंकि ग्रुप ऑफ सेवन Lakes है, ठीक है, सात झीलों का समूह है। सेवनटीन का right answer option D Lama Dal है। एटीन है सोरंग लेक। तो सोरंग लेक कहाँ पर है? अब इसकी ट्रिक मैंने आपको बताई होगी अगर आपने Descriptive Lecture देखा होगा कि सोरंग में नाका लगा, तो सोरंग लेक और नाको लेक कहाँ है? वो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। तो सोरंग लेक कहाँ है? ये ऑप्शन ए किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। तो ऑप्शन पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। नाइनटीन्थ है, which is the biggest natural lake of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? रेणुका है, गोविंद सागर है, रिवालसर है, पोंग है। तो बताइए नाइनटीन का राइट आंसर क्या होगा? नाइनटीन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए रेणुका लेक। तो ये सिरमौर में पड़ती है और ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नेचुरल लेक है। नाइनटीन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। ट्वेंटी है, which is the biggest manmade lake in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? तो ये तो मैंने आपको अभी बताया था कौन सी है। ऑप्शन देख लेते हैं, रेणुका, गोविंद सागर, रिवालसर और पोंग। तो जो रेणुका थी वो नेचुरल सबसे बड़ी है, नेचुरल लेक हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी है। और मैन मेड कौन सी है? वो है गोविंद सागर, जो कि बिलासपुर में ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मैन मेड लेक है। ट्वेंटी का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट देखते हैं, which is the smallest man made lake of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश की सबसे छोटी मानव निर्मित झील कौन सी है? रेणुका है, रिवालसर है, पंडो है या सौल लेक है। तो बताइए ट्वेंटी वन का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर पंडो है। तो जो पंडो लेक है ये पंडो डैम के बनने से बनी थी मंडी में, तो इसकी जो लेंथ है वो 14 किलोमीटर है, सबसे छोटी मैनमेड लेक है। 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी है।
22 है, which place in Himachal Pradesh is known as the Switzerland of Himachal. तो हिमाचल प्रदेश के किस स्थान को हिमाचल का स्विट्जरलैंड कहा जाता है? खजियार, पालमपुर, कुल्लू या रिवालसर। तो बताइए हिमाचल प्रदेश का स्विट्जरलैंड किस जगह को कहा जाता है? खजियार, पालमपुर, कुल्लू या रिवालसर। तो 22 का राइट आंसर क्या है? जो 22 का राइट आंसर है वो है खजियार। तो खजियार क्या बोलते हैं? स्विट्जरलैंड ऑफ हिमाचल प्रदेश बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 23, Ghadasru lake is located in which place in Himachal Pradesh. तो जो घड़ासरू झील है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पे स्थित है आपको बतानी है, कांगड़ा में, ऊना में, चंबा में या शिमला में। तो बताइए घड़ासरू लेक कहाँ है? ये है चंबा डिस्ट्रिक्ट में। घड़ासरू लेक कहाँ है? ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट देखते हैं 24, Shringtingu lake is situated in which place of Himachal Pradesh. तो जो ये श्रृंगटिंगू झील है ये आपको बताना है कहाँ पर है। श्रृंगटिंगू झील हिमाचल प्रदेश की कौन से डिस्ट्रिक्ट में? कांगड़ा, बिलासपुर, ऊना या कुल्लू। तो 24 का राइट आंसर क्या है? इसका जो राइट आंसर है वो है कुल्लू। तो कुल्लू में कौन सी लेक है? श्रृंगटिंगू लेक है। एक भृगु लेक भी थी, तो श्रृंगटिंगू लेक और भृगु लेक कहाँ है? ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। 24 का राइट आंसर ऑप्शन डी है। 25 है, Mahakali lake of Chamba district is dedicated to which goddess. तो चंबा जिले की महाकाली झील किस देवी को समर्पित है? तो बताइए चंबा डिस्ट्रिक्ट में जो महाकाली लेक है ये किस देवी को समर्पित है? दुर्गा, काली, पार्वती या सरस्वती। तो 25 का राइट आंसर क्या होगा? 25 का राइट आंसर क्या होगा? देखिए महाकाली लिखा है तो लास्ट में काली, तो काली इसका राइट आंसर है। तो काली जो गॉडेस है उनको समर्पित है, ठीक है, काली देवी को समर्पित है महाकाली लेक जो चंबा की है। 25 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 26 है, the Kailash mountain is also known as. तो जो कैलाश पर्वत को किस नाम से भी जाना जाता है आपको ये बताना है, मानक पर्वत, मणिमहेश माउंटेन, शिवालिक पर्वत या सोलह सिंगी दार। तो 26 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर मणिमहेश माउंटेन है, ठीक है। तो कैलाश माउंटेन को और किस नाम से जाना जाता है? मणिमहेश माउंटेन के नाम से जाना जाता है। जो कैलाश माउंटेन है उसी के फुट में कौन सी लेक है? मणिमहेश लेक है, तो इसे मणिमहेश माउंटेन के नाम से भी जानते हैं। 26 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। 26 है, Chamera lake is made on which river. तो जो चमेरा झील है किस नदी पर बनी है? अब चमेरा लेक कहाँ है? ये आपकी चंबा डिस्ट्रिक्ट में, तो रावी में बनी है, चिनाब में, सतलुज में, ब्यास में। तो 27 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर रावी है। तो रावी में एक चमेरा डैम बनाया था, उसी की वजह से चमेरा लेक बनी थी। 27 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। Which lake is also known as Maharana Pratap Sagar. तो किस झील को महाराणा प्रताप सागर के नाम से भी जाना जाता है? तो बताइए, पंडो, रेणुका, चमेरा या पोंग। तो 28 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है पोंग। तो जो पोंग लेक है इसे महाराणा प्रताप सागर भी बोलते हैं। 28 का right answer option D Pong है। पोंग लेक कहाँ है? ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। 29 है कुंत भ्योग लेक इज सिचुएटेड. तो जो कुंत भ्योग झील है कहाँ है? कुल्लू में, ऊना में, मनाली में, मंडी में। तो बताइए 29 का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर मंडी है। तो कुंत भ्योग लेक कहाँ है? ये मंडी में, जो आपका रिवाल्सर है मंडी में, उसी के अराउंड 7 Lakes हैं, जैसे कुंत भ्योग हो गया, कालासर हो गया, सुखसर हो गया, तो वो सारी वहीं पर है मंडी के अराउंड, ठीक है। तो कुंत भ्योग लेक क्या है? ये मंडी में है। नेक्स्ट देखते हैं 30, Pandoh lake is made on which river in Himachal Pradesh. तो जो पंडो झील है हिमाचल प्रदेश की किस नदी पर बनी है? ब्यास, रावी, कावेरी या चिनाब। तो ठीक है, राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन है ब्यास। तो ब्यास पे पंडो डैम बनाया था जिसकी वजह से पंडो लेक बनी थी। 30 का राइट आंसर ऑप्शन ए है।
Total length of Pandoh lake, तो ये मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था, जो पंडोह झील है ये सबसे छोटी मैनमेड लेक है हिमाचल प्रदेश की। इसकी लेंथ कितनी थी? 14, 15, 25 या 10 किलोमीटर। तो बताइए 31 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन ए 14 किलोमीटर। तो 14 किलोमीटर पंडोह जो लेक है उसकी लेंथ है और ये सबसे छोटी मैनमेड लेक है हिमाचल प्रदेश की। 32 है, Govind Sagar lake is made on which river in Himachal Pradesh. तो गोविंद सागर झील है ये कौन सी नदी पर बनी है, सिंपली आपसे पूछ रहा है, चिनाब, सतलुज, रावी या ब्यास। तो 32 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर सतलुज है। तो सतलुज नदी पर भाखड़ा बांध बनाया था, उसकी वजह से गोविंद सागर लेक बनी थी। तो 32 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 33 है, Bara Donsar lake is situated in which place in Himachal Pradesh. तो जो बारा दोनसर झील है हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो ऊना में है, शिमला में है, कांगड़ा में है, हमीरपुर में है। तो बताइए बारा दोनसर लेक कहाँ पर है? 33 का राइट आंसर क्या होगा? इसका right answer option B Shimla. तो बारा दोनसर लेक कहाँ है? ये शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। अब तो बोलते बोलते मुंह में भी दर्द लग गया, तो क्वेश्चन खत्म ही नहीं हो रहे, पता नहीं कितने क्वेश्चन डाल दिए इस पीडीएफ में। तो जल्दी जल्दी करते हैं, फिर थोड़ा रेस्ट करते हैं आज, क्योंकि इसका Descriptive Lecture भी मैंने बनाया था तो उसमें भी थोड़ा टाइम लगा था, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। उसमें पूरे Lakes है सब बता रखे, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में कौन सी लेक पड़ती है, पूरा मैप बनाया था मैंने, और जो पीडीएफ थी वो भी उसकी दे रखी है, तो उस लेक्चर को भी आप देख लेना। बाकी अगर देख लिया तो अच्छा है। अब MCQ कर रहे हैं तो दोनों ही डिस्क्रिप्टिव और MCQ मैं साथ में चला रहा हूँ, तो आपको हमारे चैनल में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर जो हिमाचल जीके की डिस्क्रिप्टिव और MCQ सीरीज है वो दोनों ही चल रही है, तो बुक खोलने की जरूरत भी ना पड़े उसके लिए ये सीरीज बना रहा हूँ। और हिमाचल प्रदेश का चाहे कोई भी एग्जाम हो उसमें हिमाचल जीके आपकी यहीं से कवर हो जाएगी, तो कोई भी एग्जाम नहीं छोड़ूंगा हिमाचल प्रदेश का। तो अच्छी तैयारी करेंगे, इस साल हमने एग्जाम निकालना ही निकालना है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपको पता है HPSSC में बड़े घोटाले हुए थे, अब पकड़े भी गए हैं, तो अब उम्मीद ये है कि फेयरली एग्जाम होंगे, तो फेयरली होंगे तो क्या अब और मेहनत करेंगे और इस बार एग्जाम लेके ही रहेंगे, यानी सीट अपनी लेके ही रहेंगे। तो तैयारी फुल रखना, और ऐसा नहीं कि हिमाचल जीके में फोकस करना, इंडिया जीके भी है, हिंदी भी है, इंग्लिश भी है, रीजनिंग भी है, करंट अफेयर भी, तो सभी सब्जेक्ट को टाइम देखना। ऐसा नहीं कि एक सब्जेक्ट को पढ़ने से एग्जाम निकलता है, सारी तैयारी करना, पिछले प्रीवियस ईयर पेपर भी देखना कि हाँ कैसा पैटर्न चल रहा है। तो तैयारी तो आप बहुत अच्छी कर ही रहे हो, मुझे उम्मीद है। बाकी कुछ योगदान मैं भी दे सकूँ आपकी तैयारी में, तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स मिलती रहेगी, स्टडी मटेरियल मिलता रहेगा, मॉक टेस्ट मिलते रहेंगे, सब कुछ मिलता रहेगा, तो उसे ज़रूर ज्वाइन कर लेना ताकि आपकी तैयारी और भी बेहतरीन हो सके। बाकी 34 क्वेश्चन देखते हैं। Total length of Govind Sagar lake, तो जो गोविंद सागर लेक थी उसका एरिया कितना था? 168 किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर था। अब इसमें लेंथ ही पूछ रहा है कितनी लेंथ है, 88, 89, 90 या 91। तो बताइए 34 का राइट आंसर क्या है? इसका right answer option A 88 kilometre. तो लेंथ कितनी है? 88 किलोमीटर है। जो पोंग लेक थी उसकी 42 किलोमीटर थी। तो सारी चीज़ें याद करनी है। 35 है पराशर लेक कहाँ पर है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, आपसे सिंपली पूछ रहा है, तो कुल्लू, मंडी, ऊना, हमीरपुर। तो बताइए 35 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर ऑप्शन बी मंडी है। तो पराशर लेक कहाँ है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। जल्दी जल्दी चलते हैं। कुमारवा लेक का है, तो कुमारवा झील कहाँ है? मंडी में, कुल्लू में, ऊना में या बिलासपुर में। तो बताइए 36 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर मंडी है। तो कुमारवा लेक भी कहाँ है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। फिर रिवालसर लेक है, ये तो मैंने आपको कई बार बता रखा है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? कुल्लू, मंडी, ऊना, लाहौल स्पीति। तो ये है ऊना।
मंडी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। रिवालसर कहाँ है? ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। फिर सुखसर लेक है, ये कहाँ पर है? मंडी, कुल्लू, ऊना, चंबा। तो बताइए सुखसर लेक का है, 38 का राइट आंसर क्या होगा? जो 38 का राइट आंसर है वो है मंडी। तो सुखसर लेक का है, ये मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। 39 है Dal lake is situated in which district. तो डल लेक कहाँ है? कुल्लू में, मंडी में, चंबा में, कांगड़ा में। तो बताइए 39 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर कांगड़ा है। तो एक लामा डल लेक है वो चंबा में, और अगर सिंपली डल लेक है तो वो कहाँ है? वो कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट है Mantalai lake is situated in which district. तो जो आपकी पार्वती रिवर था उसका ओरिजिन होता था मानतलाई लेक से। मानतलाई लेक कहाँ है? कुल्लू, मंडी, चंबा या कांगड़ा। तो बताइए मानतलाई लेक कहाँ है? 40 का right answer option A Kullu. तो मानतलाई लेक है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। 41 है Serolsar lake is situated in which district. तो जो सरोलसर लेक है ये कहाँ पर है? कुल्लू, मंडी, चंबा या कांगड़ा। तो 41 का राइट आंसर क्या है? कुल्लू वालों को तो पता ही है सरोलसर लेक कहाँ है, ये है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। 41 का राइट आंसर ऑप्शन ए। बाकी कुल्लू का सभी को पता है, तो कुछ कॉमन Lakes है तो ये तो पता ही होती है। बाकी जो मुश्किल है वो चीज़ें याद करनी है, आसान तो सब सही करके आते हैं, जो मुश्किल सही करके आता है वही सिलेक्शन लेता है। चलिए 42 देखते हैं, सूरजताल लेक कहाँ है? तो सूरजताल लेक कुल्लू में है, लाहौल स्पीति में है, बिलासपुर में है, चंबा में। तो 42 का राइट आंसर क्या है? 42 का right answer option B Lahaul and Spiti. तो सूरजताल लेक है ये लाहौल स्पीति में, इसकी हाइट कितनी बताई थी मैंने? 4800 मीटर। तो एक सूरजताल थी, एक चंद्रताल, दोनों क्या थी लाहौल स्पीति में। अब देखिए यहाँ पर चंद्रताल ही आ गया, तो चंद्रताल झील कहाँ पर है? ये भी लाहौल एंड स्पीति में ही है। 43 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 44 है Chandratal lake is also known as. तो जो चंद्रताल झील है उसे किस नाम से जाना जाता है? लोहित सरोवर, मानसरोवर लेक, महाराणा प्रताप सागर या गोविंद सागर। तो 44 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए लोहित्य सरोवर। तो जो चाइनीज ट्रैवल थे ह्वेंग सैंग, उन्होंने क्या नाम दिया था चंद्रताल को? लोहित्य सरोवर नाम दिया था। तो 44 का राइट आंसर ऑप्शन ए है। 45 है नाको लेक is situated. तो मैंने आपको बताया था सुरंग में नाका लगा, तो सुरंग और नाको लेक कहाँ है? ये किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। 46 है सुरंग लेक कहाँ है? तो वही है सुरंग लेक कहाँ पर है? किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन देखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। 47 है the name of Renuka lake is named after which goddess. तो रेणुका झील का नाम किस देवी के नाम पर रखा गया था? तो दुर्गा, काली, रेणुका या पार्वती। तो रेणुका लेक है तो रेणुका नाम आ रहा है, तो रेणुका गॉडेस के नाम पे ही रखा है। 47 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। 48 है Dashehra lake is situated in which district. तो जो दशहरा है वो कुल्लू का फेमस है, तो दशहरा लेक कहाँ पर है? इसका राइट आंसर क्या है? Option A Kullu. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 49 है Nainsar lake is situated in which district. तो बताइए नैनसर लेक कौन सी डिस्ट्रिक्ट में? कुल्लू, मंडी, कुल्लू या कांगड़ा। तो बताइए 49 का राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर कुल्लू है। तो दो जगह कुल्लू आ गया था, दोनों ही राइट आंसर है, ए और सी इसका राइट आंसर है। नैनसर लेक कहाँ है? ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 50, Garh Kufar is situated in which district. तो जो गढ़ कुफर है, ये गढ़ कुफर लेक की बात कर रहा है, तो वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में, आपको ये बताना है। एक बार ऑप्शन देख लेते हैं, कुल्लू, शिमला, चंबा या कांगड़ा। तो बताइए गढ़ कुफर का है। 50 का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी शिमला। तो गढ़ कुफर लेक का है, ये शिमला डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट MCQ थे Lakes of Himachal प्रदेश से रिलेटेड जो हमने कवर कर लिए।
अगर आप हिमाचल प्रदेश में किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये मेरा पर्सनल नंबर दिया है seven zero one eight one eight six five six one, इस पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो। किसी भी एग्जाम का स्टडी मटेरियल और टेस्ट सीरीज दे सकते हो, चाहे सब इंस्पेक्टर हो, JBT Commission हो, पटवारी हो, कोई भी एग्जाम हो, उसका आपको पूरा कंप्लीट स्टडी मटेरियल मिलेगा विद टेस्ट सीरीज। तो उसके बाहर आपको कोई भी सोर्स फॉलो करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आपको लेना होगा स्टडी मटेरियल तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना। बाकी मैं आपसे क्लास मिलता हूँ, तब तक के लिए शब खैर, थैंक यू।